मद्यप्रदेश के सागर में सियासत उस वक्त गर्मा गई जब सुर्खी से भाजपा विदायक पारुल साहू ने बीचे पी विदायक पारुल साहू ने साफ तोर पर कह दिया है कि वो आगामी विदायक पारुल साहू ने लड़ेंगी पारण साहू ने ऐसा फैसला क्यों लिया इस पर उनका कहना है कि छेतर में विकास कारे करने के बावजूत भी रिपोर्ट में उनके कामों को निल बताया गया है इस बात से उनके आत्म सम्मान को ठेस पहुंची है इशारों इशारों में उन्होंने बीचेपी जिलाध्यक्ष राजा दुबे पर भी निसाना साधा है दरसल ये विवाद जन्वरी में बीचेपी की प्रदेश कारे समिती की बैठक से शुरू हुआ है विधायक पारुल साहु ने कहा है कि अब बहत चुनाव सत्ता और संगठन के कहने के बाद भी नहीं लड़ेंगी इस मामले में बीजेपी जिलाध्यक्ष राजा दुबे का कहना है कि संगठन की कोई भी बात सार्वजनेक नहीं की जा सकती है और जो भी मामला है उसे पार्टी फॉरम में रखा जाएगा वही सुत्रों की माने तो प्रदेश कार समिती में आर्थिक सहयोग को लेकर विधायक पारुल साहु की जो रिपोर्ट जिला ध्यक्ष राजा दुबे ने प्रदेश इस्तर पर सौपी थी उसमें पारुल साहु का परफॉरमेंस निल बताया गया जिससे नाराज विधायक ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया न्यूस बुंदेल खांट के लिए सागर से सर्जु पतेल की रिपोर्ट